Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे triangle वाला। आज हम अपना कंटिन्यू करेंगे। कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने पढ़ा था इनसाइड इसका। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज इसका आउटसाइड देखेंगे, ठीक है। आउटसाइड में भी ऐसे ही दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्या रहेगा, एक ऐसे triangle रहेगा, उसमें हर साइड पे दो दो व्यक्ति बैठे होंगे, ठीक है। उन सबका फेस कहाँ रहेगा? आउटसाइड। और एक कैसा पढ़ेंगे, तीन व्यक्ति कॉर्नर पे बैठे होंगे और तीन मिडिल पे बैठे होंगे, ठीक है। सबका फेस कहाँ रहेगा? आउटसाइड रहेगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये रहा इंग्लिश पे। तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा हुआ है? सिक्स फ्रेंड्स। अब छह मित्र हैं, कौन कौन से? श्वेता, भूमि, पायल, नूर, माहिरा, गौरी, ठीक है। कौन कौन है? श्वेता है, भूमि है, पायल है, नूर है, माहिरा है और गौरी है, ठीक है। छह व्यक्ति हम पूरा पूरा नाम नहीं लिखेंगे, हम सिर्फ एक एक इनका लेटर लेके चलेंगे, स्टार्टिंग लेटर, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है? Are sitting round a triangular table, ठीक है। ये क्या है? त्रिभुजाकार टेबल में क्या है, बैठे हुए हैं, ठीक है। And they are facing outside, और उनका फेस कहाँ है? आउटसाइड, ठीक है। ये एक टेबल है, ठीक है, इनका फेस कहाँ है? आउटसाइड, ठीक है। In which two person are sitting in each middle side, ठीक है। मतलब दो व्यक्ति ऐसे बैठे हुए हैं, सभी का फेस कहाँ है? बाहर की तरफ, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या बोल रहा है आगे? Bhumi is not the neighbour of Gauri. Bhumi किसकी पड़ोसी नहीं है? गौरी की। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं कि भूमि नेबर नहीं है गौरी की, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है इसके बाद? Shweta sits fourth right of Payal, ठीक है। श्वेता कहाँ बैठी हुई है? फोर्थ राइट पे है पायल की, ठीक है। आगे क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है? Who sits third of Noor. अब श्वेता है, पायल है, फिर हु है, मतलब पायल के लिए बात हो रही है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है कि पायल कहाँ बैठी हुई है? थर्ड राइट ऑफ नूर, ठीक है। Sorry, third of Noor, right left नहीं लिखा हुआ है, केवल थर्ड लिखा हुआ है नूर के। नूर के तीसरे पे कौन आ जाएगी? पायल, ठीक है, या फिर पायल के तीसरे पे नूर, ठीक है। लेफ्ट राइट नहीं लिखा, मतलब क्या है, कहीं से भी ले लो, बात सेम है, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है आगे, यहाँ तक का हो गया who sit third of Noor. अब आगे बोल रहा है Mahira sit second right of Bhumi. अब बता दिया माहिरा कहाँ बैठी हुई है, दूसरे दाएं पे बैठी हुई है किसके?
भूमि के, ठीक है। हमने लिख लिया शॉर्ट पे। अब क्या बोल रहा है, Payal and Mahira sits at same side. अब पायल और माहिरा दोनों कहाँ बैठे हुए हैं, सेम साइड पे बैठे हुए हैं, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमने क्या की, नोट कर ली। अब हम कैसे बनाएंगे, देखो अब यहाँ पे कुछ हमें पता है क्या, कौन सी साइड पे कौन सा है, हम कुछ भी नहीं ले सकते, ठीक है। और कभी भी ऐसा आपको नहीं दिया रहेगा, सिर्फ ऐसी ही इन्फॉर्मेशन लिखी रहेगी जिससे हम इसमें क्या करते हैं, कल मैंने बताया था कि हमको दो डायग्राम बना के चलना पड़ता है, एक बार हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, दूसरी बार यहाँ से, ठीक है। तो एक बार मैं ले लेती हूँ। अब कौन सी इन्फॉर्मेशन से स्टार्ट होगा हमारा, मुझे यहाँ पे दिख रहा है एक तो एस और पी दिख रहा है, ठीक है। तो ये रहा एस, पी के फोर्थ राइट पे कौन है, एस है, ठीक है। पायल के फोर्थ राइट पे कौन है, श्वेता है। तो अब मैं क्या करूँगी, एक बार पायल को यहाँ लिख लेती हूँ, एक बार पायल को यहाँ लिख लूँगी, ठीक है। अब हम क्योंकि बना रहे हैं आउटसाइड फेस, ठीक है, तो आउटसाइड फेस में हम, हम क्या करेंगे, यहाँ पे ना लिख के हम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। एक बार मैंने पायल को यहाँ पे ले लिया, एक बार मैंने पायल को यहाँ पे ले लिया, ठीक है, यहाँ पे हम ले लेते हैं। अब क्या रहेगा, पायल के फोर्थ राइट पे कौन है, एस है, तो ये क्या हो गया पायल का राइट साइड। अब अपने आप को आप यहाँ पे देख के रख के देख सकते हैं, ठीक है। पायल का राइट साइड आएगा इस तरफ, तो फोर्थ राइट पे कौन आ जाएगा, श्वेता। तो हम फोर्थ राइट पे किसे ले लेते हैं, श्वेता को। ये पहला राइट, ये दूसरा राइट, ये तीसरा राइट, ये चौथा राइट श्वेता, ठीक है। ये पायल है, पायल के एक राइट, दूसरा राइट, तीसरा राइट और ये चौथा राइट श्वेता, ठीक है। इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है, देखो अब क्या बोल रहा है, पायल के थर्ड पे कौन है, नूर है। पायल यहाँ पे है, एक दो तीन, यहाँ पे नूर आएगा, एक दो तीन, नूर यहीं पे ही आना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, नूर को यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। पायल, नूर और श्वेता क्या हो गए हमारे, फिक्स हो गए, ठीक है। पायल, नूर और श्वेता क्या हो गए हमारे, फिक्स हो गए। अब यहाँ पे भी हम कर लेते हैं, ये तो पहला डायग्राम में फिक्स हुए, अब दूसरे डायग्राम में पायल के एक दो और ये तीन नूर, एक दो और ये तीन नूर, ठीक है। दोनों साइड से तीसरे नंबर पे कौन आ रही है, नूर आ रही है, ठीक है। तो इतने बंदे हमारे फिक्स हो चुके हैं। अब क्या बोल रहा है, देखो दो इन्फॉर्मेशन हो गई। अब बी नेबर नहीं है जी का, तो अब मैं इसमें बता सकती हूँ क्या, दोनों डायग्राम पे नहीं बता सकती, मतलब इस ये वाले को हम क्या कर देते हैं, इन्फॉर्मेशन को भी स्किप कर देते हैं, ठीक है। अब बी के सेकंड राइट पे कौन है, एम। अब मुझे बी एम कुछ भी नहीं पता, तो मैं क्या करूँगी, इसे भी स्किप कर दूँगी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, देखो पी और एम क्या है, सेम साइड पे है, ठीक है। पी और एम क्या है, सेम साइड पे, तो अब पी के साथ मैं किसे लिख लूँगी, माहिरा को। पी के साथ कौन आ जाएगी, माहिरा, ठीक है। अब क्या लेना है, देखो ये इन्फॉर्मेशन भी हो गई। अब दो बॉक्स वाली इन्फॉर्मेशन मेरी बची है, ठीक है।
अब बी के सेकेंड राइट पे मुझे लेना है एम। अब बी कहाँ पे आएगा, देखो बी यहाँ पे ले लूँगी तो बी तो सेकेंड राइट पे आना नहीं है, ठीक है, इसका नेबर हो जाएगा, तो बी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बी के सेकेंड राइट पे एम, बी का फेस इस तरफ है, बाहर की तरफ, ठीक है, ये बाहर की तरफ है, तो इस साइड ये इसका राइट साइड आ गया, बी के सेकेंड राइट पे एम आ गया, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब नीचे वाले डायग्राम पे हम देखते हैं बी कहाँ पे आएगा, देखो एम यहाँ पे है तो इस साइड तो कौन आ गया, एन बैठा हुआ है दूसरे नंबर पे, तो बी कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। बी कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे। इतनी बातें समझ में आई। यहाँ क्या, बी कहाँ पे आ गया, यहाँ पे, ठीक है। बी के सेकेंड राइट पे कौन है, एम। अब बी के सेकेंड राइट पे एम आ रहा है क्या, मैं ये चेक करती हूँ, तो बी का फेस कहाँ गया, आउटसाइड, ठीक है। बी का फेस कहाँ आ जाएगा, आउटसाइड, ये आउटसाइड हो गया। अब ये वाला बी का क्या हो गया, जब आप अपने आप को यहाँ पे रख के देखेंगे तो आपका राइट साइड ये आएगा, लेफ्ट साइड ये आएगा, ठीक है। राइट साइड ये आया, लेफ्ट साइड ये आया। अब क्या हो गया, बी बी के लेफ्ट पे एम आ रहा है, तो ये वाली इन्फॉर्मेशन क्या होगी हमारी, गलत। ये डायग्राम क्या आ गया हमारा, गलत, ठीक है। तो अब पहले डायग्राम को हम चेक करते हैं। पहला डायग्राम हमारा यहाँ तक का हो गया। अब एक इन्फॉर्मेशन बची, बी नेबर नहीं है जी का, तो जी बचा था, जी यहाँ आ गया, और बी नेबर भी नहीं, नेबर भी नहीं है जी का, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही हो गई, ठीक है। P M G N S B, ठीक है, ये क्या हो गया हमारा बिल्कुल जम गया, ठीक है। इतनी बातें समझ में, ये कैसे आया समझ में आया। एक एक करके हम इन्फॉर्मेशन को लेते जाएंगे, जहाँ से जो इन्फॉर्मेशन कनेक्ट करेगी, ठीक है, फिर वो डायरेक्टली करे चाहे इनडायरेक्टली करे। डायरेक्टली में तो हमें दिख जाएगा डायरेक्ट, इनडायरेक्टली में हमें वो क्या करना पड़ता है, पहचानना पड़ता है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो इंग्लिश पे ये रहा, इस क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, छः नंबर। अब यहाँ पे देखो फ्रेंड्स वगैरह नहीं दिया हुआ है, पर्सन्स नहीं दिए हुए, यहाँ पे हमें किसको अरेंज करना है, नंबर को बैठाना है, ठीक है। तो यहाँ पे छः नंबर दिए हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। और arrange in a triangular table, ये क्या है, एक ट्रायंगुलर टेबल में हमें क्या करना है, इसको अरेंज करना है, ठीक है। और क्या बोल रहा है आगे, three of them are arranged in corner, तीन कहाँ पे बैठे हुए हैं, कॉर्नर पे, और तीन कहाँ पे बैठे हुए हैं, मिडिल पे, ठीक है। ये इतनी इन्फॉर्मेशन हमने नोट कर ली। और क्या बोल रहा है, and they all are facing outside, ठीक है। अब नंबर्स का फेस आउटसाइड कैसे पता चलेगा, मान लो वो एक, मान लो कहीं पे भी वो लिखे हुए हैं, ठीक है, मान लो एक पुट्ठे पे ही वो क्या हुए, लिखे हुए हैं, ठीक है। हमने उसे सिक्स नंबर ऐसे लिख दिया, छः लिख दिया हमने। अब इसका फेस आउटसाइड मतलब नंबर वाला कहाँ जाएगा, इस तरफ देख रहा है, ठीक है। नंबर को हमने अंदर की तरफ नहीं बैठा दिया, नंबर का फेस कहाँ लिखा है हमने, बाहर की तरफ, ठीक है। फेस कहने का मतलब समझ में आया कि जिस तरफ लिखा हुआ है वो किधर है, बाहर की तरफ, ठीक है।
ये समझ में आया? तो एक बार हमने आउटसाइड लिख लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, they all are facing outside हो गया। अब क्या बोल रहा है, four is third left of three. अब हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को नोट करके रख लेते हैं, ठीक है। क्या बोला है, four is third left of three, तो हमने लिख लिया फोर क्या है, थर्ड लेफ्ट पे है किसके, थ्री के, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, two is second right of one, हमने लिख लिया टू क्या है, सेकंड राइट पे है किसके, वन के, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, not more than two odd numbers, मतलब दो से ज़्यादा ऑड नंबर्स और एंड टू इवन नंबर्स, दो से ज़्यादा इवन नंबर, ठीक है। दो से ज़्यादा ऑड नंबर और दो से ज़्यादा इवन नंबर। क्या बोल रहा है, numbers are arrange adjacent to each other, मतलब नॉट मोर देन टू, दो से ज़्यादा ऑड नंबर और इवन नंबर एक दूसरे के पास बैठे हुए हैं नहीं, ठीक है, बैठे हुए नहीं हैं। दो से ज़्यादा ऑड नंबर और इवन नंबर एक दूसरे के पास नहीं बैठे, मतलब एक दूसरे के पड़ोसी नहीं है। कहने का मतलब ये है कि मान लो यहाँ पे एक और पाँच लिखा हुआ है, ठीक है, दो तो बैठ सकते हैं एक दूसरे के पास पर तीन नहीं बैठ सकते, मतलब तीसरा वाला जो मेंबर है कौन है, तीसरा वाली संख्या तीन ना तो इधर आएगा, तीन ना तो इधर आएगा, ठीक है। और अगर इवन नंबर देखें, इवन के हिसाब से कैसा हो जाएगा, मान लो यहाँ पे दो चार कुछ भी लिखा हुआ है, ठीक है, इसके दो सम संख्या आ गई, दो सम संख्या के बाद तीसरा सम संख्या ना तो इधर आएगा, तीसरी सम संख्या ना तो इधर आएगा, ठीक है। मतलब तीन और नंबर एक साथ नहीं बैठेंगे और तीन इवन नंबर भी एक साथ नहीं बैठेंगे, दो बैठ सकते हैं पर तीन नहीं बैठ सकते, ठीक है। तो हम इसको क्या कर लेते हैं, नोट कर लेते हैं। नोट कैसे करेंगे, हमने लिख लिया प्लस टू ऑड और इवन, ठीक है, प्लस टू ऑड और इवन नहीं है नेबर, ठीक है, दो से ज़्यादा ऑड और इवन क्या है, नेबर नहीं है, ये हमने लिख लिया, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं आगे, ये समझ में आया ना, क्या बोला, दो से ज़्यादा इवन और दो से ज़्यादा ऑड नंबर नहीं बैठे हुए एक साथ। अब क्या बोला है, two odd numbers are not arrange in corner, मतलब एक तीन और पाँच है मान लो, ठीक है। तो इसमें ये कह रहा है कि दो से ज़्यादा, दो विषम संख्या जो है, two odd numbers are not sitting in corner, मतलब दो ऑड नंबर कभी भी कॉर्नर पे नहीं बैठेगा, या एक ही बैठेगा, या तो एक बैठ जाए, या तो तीन बैठ जाए, या तो पाँच बैठ जाए, तीनों में से कोई एक ही बैठेगा, दो नहीं बैठ सकते कॉर्नर पे, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन हो गई हमें। हम क्या कर लेते हैं, अब इस इन्फॉर्मेशन को लिख लेते हैं। क्या लिखेंगे, दो ऑड नंबर क्या है, नहीं है कॉर्नर पे, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है आगे, four is not the neighbour of two, मतलब चार क्या है, दो का पड़ोसी नहीं है, नेबर नहीं है टू का, ठीक है, हमने ये लिख लिया। अब कहाँ से स्टार्ट करूँ, क्या मुझे इसमें कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन दिख रही कि मुझे किसी एक नंबर का पता हो कि ये कॉर्नर पे ही बैठा है या फिर ये मिडिल पे बैठा है, बिल्कुल नहीं पता। ऑड इवन बोल रहा है, बाकी कुछ बोल रहा है क्या, नहीं। लेफ्ट राइट बोला है फोर थ्री टू वन, ये सब का लेफ्ट राइट बता दिया इसने। तो अब मैं क्या करूँगी, एक ऐसा नंबर लूँगी जिससे कि एक बार उसे मैं क्या करूँगी, मिडिल पे बैठा दूँगी और एक बार क्या करूँगी, कॉर्नर पे बैठा दूँगी, ठीक है। तो हम पहली वाली अपनी इन्फॉर्मेशन से स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तीन के थर्ड लेफ्ट पे फोर है, तो तीन को एक बार मैंने मिडिल पे लिख लिया और तीन को एक बार मैंने कॉर्नर पे लिख लिया, ठीक है। अब दोनों में से एक ही सही होगा, या तो तीन कॉर्नर पे आ जाएगा या तो तीन मिडिल पे आ जाएगा, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमें क्या होगा पता चलते जाएगा, ठीक है। तीन के थर्ड लेफ्ट पे कौन आएगा, चार, ठीक है। इसका ये क्या हो जाएगा राइट साइड, इसका ये क्या हो जाएगा लेफ्ट साइड, क्योंकि हमारा फेस कहाँ है, बाहर की तरफ, ठीक है। नंबर्स का फेस किधर है, बाहर की तरफ, तो लेफ्ट साइड पे कौन आ जाएगा तीसरे नंबर पे, चार आ जाएगा, ठीक है। तो हम क्या लेते हैं, इस साइड पे ले लेते हैं, लेफ्ट साइड पे एक दो तीन, यहाँ पे कौन आ गया, चार आ गया, ठीक है। ये समझ में आया। अब इसमें कैसे आएगा, ये क्या आ जाएगा राइट साइड, ये क्या आ जाएगा लेफ्ट साइड। थर्ड लेफ्ट पे एक दो तीन, यहाँ पे कौन आ गया, चार आ गया, ठीक है। तीन के थर्ड लेफ्ट पे हमने क्या लिख लिया, चार लिख लिया। अब क्या बोल रहा है आगे, देखो अब क्या बोल रहा है आगे, इतना हो गया। अब एक और दो से कुछ पता है क्या, नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसे नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब क्या लिखेंगे हम, चार नेबर नहीं दो का। देखो अब मुझे समझ में आ गया क्या है, चार नेबर नहीं आएगा, दो का मतलब दो यहाँ नहीं आना, दो यहाँ नहीं आना, दो यहाँ नहीं आना, दो यहाँ नहीं आना, ठीक है, ये हो गया। और क्या बोल रहा है, एक के सेकेंड राइट पे कौन आना है, दो आना है, ठीक है, दो यहाँ नहीं आएगा, दो यहाँ नहीं आएगा। अब एक के सेकेंड राइट पे दो, अगर मैं एक यहाँ पे लूँ तो इसका राइट साइड इस तरफ आएगा, तो इसके सेकेंड राइट पे तो चार आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा क्या, एक नहीं आएगा। अब मैं लूँ एक यहाँ पे भी, एक यहाँ पे नहीं आएगा, एक को यहाँ पे रख के देखते हैं। अब एक के सेकेंड राइट पे दो आएगा क्या, एक की ये एक है, इसका ये फेस बाहर की तरफ है तो इससे राइट आ गया, तो दो यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं एक यहाँ पे आएगा तो दो यहाँ पे आएगा, ठीक है। दो जगह भी मैंने रख के देखा है एक को, अब मैं एक को यहाँ पे रख के देखती हूँ, ठीक है, एक को यहाँ पे रख के देखती हूँ। अब एक के सेकेंड राइट पे दो आएगा क्या, इस साइड राइट पे तो तीन बैठा हुआ नहीं आएगा, ठीक। और एक को अब यहाँ पे रख के देखती हूँ, एक को अगर मैं यहाँ रखूँगी तो एक के सेकंड राइट पे दो आएगा, यहाँ पे आएगा, पर दो तो चार का पड़ोसी हो जाएगा, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है, ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, दो को किस तरफ लिखेंगे हम, एक और दो हमारा क्या हो गया वहाँ पे फिक्स हो चुका है, ठीक है। वैसे ही अगर मैं नीचे वाले डायग्राम पे आऊँ तो देखो एक को अगर मैं यहाँ पे लूँ, कहाँ पे लूँगी, यहाँ पे, एक के सेकंड राइट पे दो आएगा क्या, यहाँ पे तो चार बैठा हुआ है, मतलब ये भी नहीं आएगा, ठीक। एक को अगर यहाँ पे लूँ तो एक के सेकंड राइट पे दो आएगा क्या, बिल्कुल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब एक को अगर यहाँ पे लूँ तो एक के सेकंड राइट पे तो तीन आ जाएगा, मतलब ये भी नहीं आएगा, ठीक है। अब एक को अगर यहाँ पे लूँ, एक मिनट, एक को अगर यहाँ पे लूँ तो एक के सेकंड राइट पे दो, पर दो क्या है, चार का पड़ोसी हो जाएगा, तो यहाँ पे भी नहीं आएगा, ठीक है। समझ में आया एक और दो किस तरफ आएगा, समझ में आया। देखो एक मिनट, ये क्या लिखा हुआ है हमारा, एक और दो यहाँ पे लिख लेते हैं हम, ठीक है। एक यहाँ पे आ गया, दो यहाँ पे आ गया, इतनी तीन इन्फॉर्मेशन से हमने ये क्या किया, अरेंज कर लिया, ठीक है। अब क्या लिखा हुआ है देखो, दो ऑड और इवन नंबर एक साथ नहीं आएंगे, ठीक है, ये समझ में आया। और फिर क्या बोल रहा है, दो ऑड कॉर्नर नहीं है। अब हाँ देखो, अब मैं क्या लगा सकती हूँ यहाँ पे दिमाग, ऊपर वाले डायग्राम में तो एक आया है कॉर्नर पे, मतलब एक ऑड नंबर आ चुका है, बाकी दो क्या है, इवन नंबर, मतलब ये, ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है वो ये वाला डायग्राम क्या कर रहा है हमारा, फॉलो कर रहा है। अब नीचे वाले डायग्राम में देखो कौन कौन सी संख्या बची है हमारी, एक दो तीन चार हो चुका है, पाँच या छः, पाँच और छः, मतलब एक साइड पे पाँच आना है और एक साइड पे छः आना है, ठीक है। अगर मैं पाँच को यहाँ पे लूँ तो भी दो ऑड नंबर आ गए कॉर्नर पे, अगर मैं पाँच को यहाँ पे लूँ तो भी दो नंबर आ गए कॉर्नर पे, मतलब ये वाला डायग्राम क्या करेगा, इस कंडीशन को फॉलो करेगा क्या, नहीं, दो ऑड आ जाएंगे कॉर्नर पे, मतलब ये वाला हमारा डायग्राम क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। ये डायग्राम गलत आ गया हमारा, दो ऑड नंबर आ जा रहे किनारे पे, तो पहला वाला डायग्राम हमारा क्या चल रहा है, सही चल रहा है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, इतना अरेंज हो गया। अब क्या बोल रहे हैं, दो ऑड और दो इवन नंबर क्या है, नेबर नहीं है, ठीक है। अगर मैं छः को यहाँ पे ले लूँ, ठीक है, दो से ज़्यादा ऑड नंबर एक, ऑड और इवन एक साथ नहीं आना चाहिए, छः यहाँ आ जाएगा तो पाँच यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब तो ये इस कंडीशन को फॉलो नहीं कर पाएगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये क्या है, चार छः और दो, ये तो इवन नंबर हो गए, विषम सम संख्या हो गई है, इवन नंबर मतलब सम संख्या आ गई है और दो से ज़्यादा आ गई, ठीक है, दो से ज़्यादा आ गई, चार छः और दो, मतलब ये क्या आ गई, तीन इवन नंबर एक साथ आ गए, तो ये फॉलो करेगा क्या, नहीं। वैसे यहाँ पे पाँच एक और तीन आए तो ये भी ऑड नंबर तीन आ गए, तो ये भी फॉलो नहीं करेगा, ठीक है, तो छः यहाँ पे नहीं आएगा। अब मैं इसको वो करके देखती हूँ, ठीक है, पलट के देखती हूँ, ये मेरा फिक्स था, ठीक है, तीन फिक्स था मेरा, छः यहाँ पे था, तो अब यहाँ पे हम क्या लिख लेते हैं, पाँच, और पाँच यहाँ पे था तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं छः, ठीक है। अब क्या इस कंडीशन को ये फॉलो कर रहा है, बिल्कुल फॉलो कर रहा है, ठीक है। दो से ज़्यादा ऑड नंबर इवन नंबर एक साथ नहीं बैठे, देख लो यहाँ पे दो इवन नंबर बैठे हैं, यहाँ पे दो ऑड नंबर बैठे हैं, तीन बैठे हैं कि एक साथ नहीं, मतलब ये क्या है, इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, अरेंज हो गया, ठीक है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा बस ट्रिकी रहता है। पहले वाले क्वेश्चन में हमने क्या दिखा, डायरेक्टली लिखा हुआ था, ठीक है, पहले वाले क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया होता है, इसमें क्या था, थोड़ा सा लैंग्वेज को घुमा दिया इसने, ठीक है, ये दो ऐसे सेंटेंस दे दिए जिससे कि हमारा ये डायग्राम पूरा सॉल्व होना था, ठीक है। ये इनडायरेक्टली लिखा हुआ था, ठीक है, डायरेक्ट ना लिख के इसने क्या लिख दिया था, इनडायरेक्टली लिख दिया था, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये पसंद आया होगा क्वेश्चन और समझ में बिल्कुल आया होगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे सेशन को एंड अप करते हैं, कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। मेरी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके उतना इस सेशन को शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है, आपके जानने वालों तक पहुंचाइएगा ताकि उनको पढ़ने में आसानी हो, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को हम एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.